रेडियो नौइडा लोकमंच 91.2 एफेंपर मैं विनोज सर्मा आपका स्वागत करता हूँ हमारा सापता ही कारकरम जन की बात इस कारकरम में हम जनता से जुड़े मुद्दे उठाते हैं और साथ में विशे सग्यों से इस बारे में विचार उमर्ष करते हैं इस बार का विशे है गुड़गाओं की एक ऐसी घटना जिस पर सवाल उठे नौइडा गिरेट नौडा में जो अपार्डमेंट है उनकी सेफटी को लेकर स्ट्रक्चरल आडिट की बात करने लगे आज हमारे साथ इसी मुद्दे पर बात करने के लिए मौजूद है बिल्डिंग की जरासी रिपेर की गई और पूरी छत गिर गई और उससे बड़ा हादसा हो गया उसके बाद अभी एनवी सी की एक बिल्डिंग जो बनाई थी 2017 में उसको खाली कराने का देश हुए उसकी कमजोर देखते हुए तो दिल्ली एंसियार में जब खास्तोर पर नोड़ा ग्रेट नोड़ा में ऐसी हजारों बिल्डिंग हैं जिनकी सेफ्टी को लेकर लोग सवाल उठा रहे हैं तो किसी भी बिल्डिंग की इस्ट्रक्ट्रल ऑडिट की जरूरत क्यों है देखिए ऐसे हैं कोई भी प्लैनिं तो इन प्रिंसिपल सो सब कुछ स्ट्रेट लाइन हैं सब कुछ ठीक हैं लेकिन क्या होता है कि मुझे ऐसा लगता है कि काफी बिल्डिंग पे और ओर मतब एक प्रेशर या तो इत्ता जादा है जिसमें क्वालिटी एस्ट्रेंस नहीं या तो इंटेंशनली या अनिंटें क्वालिटी एस्ट्रेंस नहीं होता रहा है तो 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 उसकी वज़े से क्या है कि अ अन पेपर सब कुछ सही होगा अन पेपर पताचला कि अपने अप्रूब कराया वेटिंग कराई एक अच्छे इस्ट्रेंग ने सब कुछ रिजान किया और पताचला कि M30 कॉंक्रीट भी आई लेकिन जो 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 धातल पे आपका जो कॉलिटी होनी चाहिए वो कॉलिटी या तो मैट्रियल वाइज नहीं हुई या इन टरम्स ऑफ एग्जिक्यूशन जो लेबर मतब जो जिस तरीके के सब कॉंट्रेक्टर और वो लोग इंवाल हुए उन्होंने वो कॉलिटी एं लेकिर हो जाए अब ही आपने देखा हो गाए उसकी टिक्चर जैसे वी इन खर तो उसमें कहा है कि ज्यादातर लोगों को यह रहता है कि इन चाहिए स्टील कम डाला है तो इसमें कहा है सारा ता सारा सारा स्टील सारी बार्स जो झह दिख रही है वो इंटक्त है और कहीं सारा मुद्धा क्वालिटी का है अब इसमें क्या है यह कौंसेशली हो रहा है या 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 यह कहिए कि लिए लेकिन अब बड़ी बात यह है कि यह आदमी अपने जियों में एक बार घर ख़रीदा है और घर खरीदने के लिए वह जितने कीमत तैकी जाती है वो कीमत दे देता है लेकिन उसके बाद भी अगर उसे ऐसे इस तरह की सुरक्षा की भावना से घर में रहना पड़े तो यह एक सवाल या निसान उठते हैं जो भी लोग निर्मान कारे कर रहे हैं या जो उस निर्मान कारे में जो एजनसी उसकी मोनेटरिंग में जो रहा है यह बीज़ीच में इस तरह सिक जखनाय आती हैं सामने लेकिन ओवेसली यह सारा मुद्दा डिजाइन या उससे लेटेड नहीं है कुछ कि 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 स्ट्रेचल अगर ने सरीया कम डाला या कुछ ऐसा हुआ यह वो लहीं है यह है कि आपने वो कॉड़िटी अव कॉ पुझिख लेवल नास्ग लेवल का हुआ है इस पर इंडिजिवन तो कोई समझ नहीं सकता है कि जब आप भुग करते हो ज़ा जब आप खरीते हो तो आप कुवालिटी के वारे में इतना ज्यादा अप लेवल नहीं समाझ सकते हुए लेकिन यह है कि पूस्ट कंस्ट्रक् अगर इसमें इंटेंशन सही हो, तो सही अडिट हो सकता है. तो नॉन डिस्ट्टिव मतब चाहे आपका 10 साल, 20 साल, 15 साल तरही पुराना स्ट्ट्ट्चर हो, आप उसमें नॉन डिस्ट्टिव टेस्टिंग उती हैं, जिसमें कि अब टेक्नोलोजी के उससे स्कैनिंग करके और हर चीज से और मिक्स करके ठीकिज में टेक्टिव नॉन डिस्ट्टिव करके और विल्डिंग की एंट इछा सकती हैं, एक दूब कर लेना डicus reference, फिन आप आप लेको बाटती है। पर लार्ज के से लिए आपार कर्दो लो है Κार्श नापोर के सब्सक्राइश टावर्स ही worked जैसे होता है हिए चाहूल देखर कर ले जाता है तो इसमें इस्ट्रक्श्रल आउडिट में क्या नर्ड़ा प्रादीकर्ण की या जो क्रेडाई है या कोई ऐसी गौर्मेंट की जिसकी भूमिका हो सकती है जिसकी निगरानी में मौनिटरिंग में इस तरह की जाचे हो सकती है और अनुवारी किया जाये चाहिए वह बिल्डिंग बनने के पार्टली या कंपलीशन होने के बाद जब ऑक्कुपिशन सर्टिप्ट दिया जाता है तब क्या उसको कंपलसरी किया जाना चाहिए या उस तो कैसी वबस्ता होनी चाहिए आपकी नजर में जी अगर इंटेंशन नहीं कुछ होता है इसं में जार्टलन काई उसमें पर恩 के ठिकर लफ और जानंग तो कहीं चुछ हो रहा होगा तो कहीं कुछ कुछ ऊन्त परड़िगरों तो कहीं को कुछ हो उरह होगा उर स्क् Under babys, जा सब्सक्niaर्टलण कर नगए अजसाय नाखें और जिसक थाए तो अनन वो तो लीगल सिस्टम तो अपने मेंडेटरी कुछ भी कर चकता है और रूजरा है कि पोस्ट कर अच्छिशन ओडिट भी ऐसा कुछ अगर इसके लेवल पे लेखें लाज ऑसिंग साइटी इसके लेवल पे देखें तो कराना किसी भी विल्डर के लिए भी अगर वो पार्ट अच्छिशन देखें बना वो आपने वेटिंग कराया यह सब चीजे तो परसिस कर रहीं लेकिन पोस्ट कंस्ट्रक्शन क्या जो अगर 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 अचीब हुआ यह नहीं हुआ इसका तलहल कोई लीगल सिस्टम में वो नहीं है तो यह यह रखा जा सकता है अगर अगर अ करती हैं तो अब यह की लोगों के लिए लोगों के लिए एक अच्छी चीज होगी और और जहां तक ऐसा नहीं कि आगर मेरा हुआ पतास लाग ता मिल रहा है तो मेरे और पांस जार रुपया भी न लगे जो है इस तरह के और इक होने में अब समझ रहे हैं लेकिन लेकिन स सवाल यह उट रहे हैं कि जैसे शुरू में क्या था कि नवयडा जैसे सहर में पंदरे मीटर से ज्यादा हाइट की बिल्डिंगा नहीं बनती थी ठीक है धीरे धीरे अपर लिमिट होगी अब लिग दिया कि हाइट की कोई लिमिट नहीं है तो आप कहीं 20 मंजिल कहीं 40 मंज प्रण किया नीम होता है कि इस नीचे के साफ है इसा नहीं है कि उसमें सारा तौरा अटॉर्टी में अफञाव को इस्ट्रक्टिवल इंजिनियर कापस्थी का होगा वो डिजान करेगा तिर ये इनिजिंग कॉलेज से उसकी वेक्टिउ होगी और तो जो भी चाने से स्टोरी जिसने भी स्टोरी का टावर होगा वो डिजान वह ऐसे हो यह नहीं सचा है कि आप उझार बड़ इस खड़ा रह कि झूछी बीज जब कोई पील्डर को ़िल्डर कुछी अभी भी भी पिल्ड्डर को भीन नहीं को GP कि यह बीडर ने दस तावर हैं पेक एक लेबर कॉंट्राक्टर को दे दिया तेर उन्हें पुछ मेटरियल को सप्लाइ़ कर रहा है कुछ कर रहा है वो जो एक तो उसमें क्या होता है कि और दूसरा इस प्रेशर यह है ही कि हमें चार जार जार रुपए में बेचना है तो वो कंस्ट्रक्शन क्वालिटी का जो इशू है वो एक में इशू है और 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 अबिसली इंडिविजुल के जानने की जहां तक बात है तो आप आप 99% में पाएंगे कि बहुत रहर होगा कि डिजाइन में आपको फॉल्ट आए वो सारा का सारा फॉल्ट आप ऐसे भी दिखिए एक लगान मना यह आपका अगर क्लास्टर गिर रहा है तो वो कुई अजब यह है कि आपने क्लास्टर को सही तरीके से नहीं जिया है क्याए प्तॉर है कि कमें अजब आप भी एक छो जिसकी वजह से वहर है हो गार माँ आप यह षूल्ट आप जब। थ्योंद तो इस बात पर जालता बायर्स जो परेसान है उनके लिए क्या सुझाव आप दे सकते हैं कि जब होता है उस पर किस तरीके से मरेटी होनी चाहिए देखिए बायर यह इतना कॉंप्लेक्स सिस्टम है कि अभी एक लार्ज उसमें आपने उखरिजा हो वहां पर कंसरेशन चल रहा है आप एक ऐसे आउक्साइडर होते हो आप आप को मुझे नहीं लगता है कि आप जान पा जा रही है एक खराब क्वालिटी जा रही है अब यह इस पर सिंपल यह चीज जो मुझे समन में आई है अभी मैं भी तुछ रहा है यह चीज यह हो सब्सक्ति है कि जो कॉंप्लेशन दिये जाए जाए इस तरह कि उनको उनका फिर एक पैरलल मेंडेटरी किया जाए कि स्ट तुछ बड़ा कि स्ट्रेंट यह चीज जाए इस तरह कि जाए जो जो डेजाइन परामिटर्स लिए गए थे कि यह चीज अचीज अचीज करेंगा वह चीज करेंगा यह चीज कर पाया है और तुसरा है कि हालती इस आईएल उसमें देखिए जैसे बाइर अगर उसमें जैसे क्या होता है कि कोई भी गॉंटिंग हो रही होती है तो उसमें आपको क्यूप्स भरते जाते हैं फिर्म की टेस्टिं को तो उसमें चाहे तो यह बायर्स को इन्वाल कर सकते हैं तो उसे लिए बड़ा बड़ा है सकता है स्टेज भाई स्टेज जैसे है जग अज़के आपने कोई एक फांडिशन डादी अब यह कोई गॉल्म जा रहा है तो उसमें क्या है कि डिफरेंट पैचेज के छोटे बाक्सें में वह रखते जाते हैं उस 30 बड़ा उस्ट लेता है तिर उसकी टेस्टिंग तो यह पुरा को इन्वाल्व किया जा सकता है कि आप सुरू से अब हालागी वही है कि इंटेंट इंटेंट तो जो रही है सही है बिल्कुल बिल्कुल आपने रेडियो नोड़ा लोकमंच 91.2 FM पर बात की और उस गंभीर इसू पर विभिन आयाम पर चर्चा की इसके लिए आपका बहु गुडगाओं में हुआ और चिंता नोड़ा गिरिटनोडा के बायर्स की उनकी जो बिल्डिंग हैं वो कितनी सेफ हैं इनको लेकर सवाल उठ रहे हैं और हम इसी मुद्दे पर विशेज से बात कर रहे हैं कि कैसे आम जनता की समश्चा का हल किया जाए कैसे उनकी चिंता को दूर किया जाए ऐसे और लोगों को हम आपके साथ जोडते रहेंगे आप सुनते रहिए रेडियो नोड़ा लोकमंच 91.2 FM आपकी अपनी आवाज धन्यवाद